हेलो फ्रेंड्स, हम सीख रहे हैं John Keats. Friends, John Keats की बायोग्राफी हम डिस्कस कर चुके हैं। Now we are going to discuss important works of John Keats. Friends, जितने भी John Keats के इंपॉर्टेंट वर्क्स रहे हैं हम सबको स्टडी करने जा रहे हैं। तो फ्रेंड्स, लेक्चर बड़ा इंटरेस्टिंग और बड़ा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए फ्रेंड्स, लेट्स स्टार्ट। हम कुछ कोट्स डिस्कस करते हैं और ये एक सोनेट थी on first looking into Chapman's Homer. देखिए फ्रेंड्स, ये जो सोनेट थी ये थी एक पेट्रार्कन सोनेट, और पेट्रार्कन सोनेट का मतलब होता है वो दो चीज़ों से मिलके बनी होती है, एक उसमें ऑक्टेव होता है और एक सेस्टेट होता है। यानी पहली आठ लाइन ऑक्टेव कहलाती है और बाद की जो छः लाइन है वो क्या कहलाती है, वो सेस्टेट कहलाती है। तो जो सोनेट है, सोनेट में आप जानते हैं फोर्टीन लाइन्स होती हैं। तो इस वर्क की अगर बात करें तो ये क्या है, पेट्रार्कन सोनेट, यानी eight lines and plus six lines, ये कहलाती हैं ऑक्टेव और ये कहलाती हैं सेस्टेट। क्लियर फ्रेंड्स, ये जो वर्क कंपोज किया गया, इनके एक फ्रेंड थे काउडन क्लार्क। क्लार्क के साथ इन्होंने सबसे पहले इस वर्क को पढ़ा और पढ़ने के बाद होमर को पढ़ा, यानी कि, और होमर पढ़ने के बाद इन्होंने अपने फ्रेंड के साथ जब होमर पढ़ा तो अक्टूबर 1816 में, यानी 1816 में उन्होंने इस वर्क को लिख दिया, कंपोज कर दिया। 1816, just after reading Homer with his friend Clark. Clear friends? और इसमें एक बड़ी इंपॉर्टेंट लाइन आती है, much have I travelled in the realm of gold. Much have I travelled in the realm of gold. और रील्म ऑफ गोल्ड से मतलब है फ्रेंड्स कि मैंने जो रील्म्स ऑफ गोल्ड है, कि मैंने जो रील्म कहते हैं किंगडम को, ऑफ गोल्ड कहते हैं सोने को, यानी मैंने जो सोने के जो राज्य हैं उनका मैंने भ्रमण किया है। और कितने राज्यों का, बहुत सारे मैंने जो गोल्डन रील्म है, गोल्डन किंगडम्स है, उनका मैंने भ्रमण किया है। And many goodly states and kingdom scenes, and many goodly states and kingdoms seen. और बहुत सारे मैंने जो स्टेट हैं और किंगडम्स हैं, अच्छे रियासतें हैं, अच्छे राज्य हैं, वो मैंने देखे हैं। क्लियर फ्रेंड्स? तो ये दो लाइन इस कोट से हैं, इस पोएम से हैं। आगे बढ़ते हैं। Then felt I like some watcher of the skies. और फिर मैंने कैसा महसूस किया, मैंने ऐसा महसूस किया कि जैसे कोई वॉचर ऑफ द स्काईज, यानी कोई आकाश का अध्ययन करने वाला, जो स्टार्स का अध्ययन करने वाला कोई व्यक्ति होता है। Clear friends? Then felt I like the watcher of skies, कि फिर मुझे कैसा महसूस हुआ, मुझे ऐसा महसूस हुआ कि जैसे कोई वॉचर ऑफ स्काईज मीन्स कोई स्टार्स की स्टडी करने वाला होता है या आसमान को स्टडी करने वाला कोई व्यक्ति होता है। When a new planet swims into his ken, into his ken. अब देखिए क्या मतलब हुआ इसका कि जैसे कोई एक नया planet swims into his ken, K E N can, ये उस कैन की बात हो रही है जिसमें हम मार्केट से तेल भर के लाते हैं या कोई लिक्विड लाते हैं। तो कह रहा है कि जब मुझे ऐसा लगा, जब मैंने होमर को पढ़ा कि जैसे कोई वॉचर होता है, स्काई वॉचर होता है, उसको कोई नया स्टार मिल जाता है, जो उसकी खुशी होती है वही मुझे महसूस हुई। और जैसे कि किसी स्टार वॉचर को कोई नया प्लेनेट मिल जाता है, तो जैसे नया प्लेनेट मिल जाता है उसे जिस तरह की प्रसन्नता होती है वही प्रसन्नता मुझे चापमैन को पढ़ के हुई, चापमैन के होमर को पढ़ के हुई। क्लियर फ्रेंड्स? तो चलिए note down. Friends next poem की बात करते हैं और नेक्स्ट पोएम है एंडीमियन, जो पब्लिश हुई 1818 में।
Endymion published in 1818। और फ्रेंड्स ये क्या है? A long narrative poem. Clear? ये जो पोएम है ये बताती है ग्रीक मिथ को, और किसकी है जो ग्रीक मिथ, वो है फ्रेंड्स मून गॉडेस है सिंथिया। सिंथिया की जो एंडिमियन है एक ग्रीक यूथ है, उसके साथ जो लव स्टोरी है उसको ये पोएम बताती है। Deals with the Greek myth of the moon goddess Cynthia with, और किसके साथ friends? A Greek youth Endymion. Cynthia for a Greek youth Endymion. बात क्लियर? और इस पोएम की जो फर्स्ट लाइन है, बड़ी फेमस फर्स्ट लाइन है friends, a thing of beauty is a joy forever. Thing of beauty is a joy forever. कि जो सुंदर वस्तुएं होती हैं वो हमेशा के लिए आनंददायी होती है। और ह्यूमन नेचर है, हर व्यक्ति सुंदर वस्तु को देखना चाहता है, सुंदर वस्तु को पाना चाहता है। तो जो सुंदर वस्तु है वो क्या है? वो हमेशा आनंददायी होती है। Clear friends? और ये जो पोएम इन्होंने डेडिकेट की, वो डेडिकेट कर दी किसको? चैटरटन को। चैटरटन। क्लियर? इस पोएम की आगे बात करें तो ये जो पोएम लिखी गई है, ये लिखी गई है फ्रेंड्स आयम्बिक पेंटामीटर में। राइमिंग स्कीम जो है इसमें वो क्या है? आयम्बिक पेंटामीटर। आयम्बिक पेंटामीटर में, और आयम्बिक पेंटामीटर जिसको हम दूसरा नाम भी जानते हैं, और वो क्या नाम है इसका? Heroic couplet.
Clear friends? ये जो पोएम है ये फोर पार्ट्स में बटी है, यानी फोर बुक में बटी है, और जिसमें अप्रॉक्स 1000 लाइन ईच बुक में है, यानी अबाउट 4000 लाइंस की ये पोएम है। Divided into four books, thousand lines each. Clear friends? तो चलिए नोट कर लेते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट पोएम है इजाबेला। देखिए जो इजाबेला है इसका जो सबटाइटल है वो है the pot of basil, the pot of basil. और ये पोएम आई फ्रेंड्स 1818 में, 1818 में। ये भी एक नैरेटिव पोएम है और नैरेटिव पोएम होने के साथ साथ अगर हम बात करें तो ये पोएम लिखी गई है ओटेवा रायमा में, ओटेवा रायमा। क्लियर फ्रेंड्स? ये एक कहानी बताती है एक यंग वुमन की जिसकी फैमिली एक नोबल ओलिव ट्री के साथ उसकी शादी करना चाहती है, लेकिन जो इजाबेला है वो प्रेम करती है लोरेंजो से। और लोरेंजो कौन है फ्रेंड्स? जो उसके ब्रदर हैं उनका वो एम्प्लॉय है। तो इजाबेला लव्स लोरेंजो। जब भाइयों को पता लगता है कि बहन ने इस तरह शादी कर ली है तो जो उसके ब्रदर्स हैं वो क्या करते हैं, लोरेंजो का मर्डर कर देते हैं और उसकी बॉडी को बैरी कर देते हैं, यानी दफना देते हैं। Her brothers murder Lorenzo and bury his body. बात क्लियर फ्रेंड्स? और देखिए जो पोयम है इजाबेला, जो सेंट ऑफ एग्नीज थी, the eve of Saint Agnes थी, उसकी एक प्रीकर्सर पोयम मानी जाती है।
It was a precursor poem of the Eve of Saint Agnes. Clear friends? तो चलिए नोट करते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट पोएम है लेमिया। लेमिया में क्या है, ये एक नैरेटिव पोएम है। First appeared in the volume, जो पहली बार अपीयर हुई वो Lamia, Isabella, the Saint of the Eve of Saint Agnes and other poems के नाम से ये पोएम आई और ये पब्लिश हुई। कब? इन जुलाई 1820 में। Clear friends? A narrative poem published in July 1820। और वॉल्यूम कौन सा था फ्रेंड्स? वॉल्यूम था Lamia, Isabella, the Eve of Saint Agnes and other poems. इस वॉल्यूम में ये पोएम पब्लिश हुई। और ये जो इसकी थीम रही है वो कहाँ से रही है फ्रेंड्स? जो बर्टन थे एक ऑथर, बर्टन की द एनाटॉमी ऑफ मेलनकली, तो वो इसका सोर्स रहा है। Burton's anatomy of melancholy. Clear friends? इसमें एक्चुअल में जो लेमिया है ये एक लेडी है और इस ये क्या है, एक सरपेंट वुमन है, a serpent woman. Clear friends? और एक गॉड हर्मीज है, गॉड, गॉड हर्मीज से ये मिल जाती है। जब ये एक निम्फ की सर्च में होती है, निम्फ की तलाश में होती है, तो अचानक ये किससे मिल जाती है? गॉड हर्मीज से मिल जाती है। Clear friends? God Hermes comes across Lamia while searching for a nymph. Clear friends? इसके बाद नेक्स्ट पोएम आती है लमिया के बाद हाइपेरियन, जो आई 1818 में, 1818 में, 1818 में। और फ्रेंड्स ये जो मॉडल्ड थी ये थी highly modelled on Paradise Lost, Paradise Lost पे ये आधारित थी। और ये क्वेश्चन फ्रेंड्स कई बार आया है कि ये जो पोएम है ये किस पे बेस्ड है या पैराडाइज लॉस्ट पे कौन सी पोएम बेस्ड है। और जो हाइपेरियन है इसकी अगर राइमिंग की बात करें तो ये लिखी गई है फ्रेंड्स ब्लैंक वर्स में, written in the blank verse. और फ्रेंड्स इसी के साथ साथ एक चीज और है, एक बड़ी फेमस लाइन आती है, the first in beauty shall be first in might, कि जो सुंदरता में प्रथम होता है उसको शक्ति में भी प्रथम होना चाहिए। Clear friends? The first in beauty shall be first in might. Clear? तो चलिए friends note down. Friends next poem हम लेते हैं the Eve of Saint Agnes. The Eve of Saint Agnes. देखिए पोएम आई 1819 में, यानी ये लिखी गई फ्रेंड्स कंपोज्ड इन 1819, 1819 में। और ये जो फ्रेंड्स पोएम रही है ये एक, अ, रोमांटिक नैरेटिव पोएम रही है। क्या friends? Romantic narrative poem. Poem friends compose तो 1819 में रही, लेकिन अगर पब्लिश्ड की बात करें तो पब्लिश्ड अगले साल हो गई थी, यानी 1820 में। लॉन्ग नैरेटिव पोएम रही है और पोएम के साथ साथ ये जो लिखी गई है ये स्पेन-, स्पेंसेरियन स्टेंजाज में ये पोएम लिखी गई है।
Written in Spenserian stanzas. Clear friends? अब ये जो पोएम एक्चुअल में एक ऐसे फोक बिलीफ है, एक ऐसा उस पे बेस्ड रही है, और वो फोक बिलीफ क्या है कि जो ईव ऑफ सेंट एग्नीज होती है, अगर उस पे कुछ कोई, अ, जो, अ, राइट्स वहाँ परफॉर्म किए जाते हैं सेंट एग्नीज की ईव पे, तो उसमें एक विश्वास है, एक ऐसी मान्यता है कि कोई लड़की है अगर वो उस ईव पे कुछ राइट्स हैं वहाँ अगर वो परफॉर्म करती है तो उसे जो उसका फ्यूचर हस्बैंड है उसको वो सपने में देखती है। Clear friends? Based on the folk belief that a girl could see, और किसको देखती है? Her future husband in a dream, सपने में देखती है। कब देखती है friends? If she performed some rites on the eve of Saint Agnes, on the eve of Saint Agnes. अब हम बार-बार ईव की बात कर रहे हैं, ईव ऑफ सेंट एग्नीज, तो ईव ऑफ सेंट एग्नीज है क्या? ये एक्चुअल में फ्रेंड्स जो 20 जनवरी है एवरी मंथ, वो ईव ऑफ सेंट एग्नीज मानी जाती है, क्योंकि एक फेस्टिवल होता है सेंट एग्नीज फीस्ट। वो जो फीस्ट परफॉर्म होता है वो होता है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जनवरी को, तो 21 जनवरी को वो परफॉर्म होता है। तो उसकी जो ईव है सेंट एग्नीज की वो मानी जाती है 20 जनवरी, सेंट एग्नीज ईव 20 जनवरी। और जो फीस्ट है सेंट एग्नीज फीस्ट वो है फ्रेंड्स 21 जनवरी। बात क्लियर है? Keats ने ये पोएम जो लिखी फ्रेंड्स वो जब चेस्टेस, अ, काइचेस्टर में रह रहे थे तब उन्होंने इस पोएम को लिखा।
While he was staying Chichester. Clear friends? तो चलिए नोट कर लेते हैं। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट पोएम की बात करते हैं, और ये आपकी पढ़ी हुई पोएम है, बड़ी famous poem, La Belle Dame Sans Merci, a beautiful lady without mercy. ये पोएम फ्रेंड्स जो कंपोज की गई वो की गई 1819 में। देखिए कंपोजिशन ईयर में दे रहा हूँ, हालांकि जनरली पूछे नहीं जाते कंपोजिशन ईयर। और ये जो पोएम है अगर इसकी फॉर्म की बात करें तो ये है फ्रेंड्स एक lyrical ballad. It is a kind of lyrical ballad. Clear? और फ्रेंड्स ये बताती है एक नाइट, और नाइट का पैशन बताती है किसके प्रति, एक फेयरी के प्रति, और hopeless passion of a knight for a fairy lady. और वो नाइट किस तरह भटकता है। और एक्चुअल में ये माना जाता है कि ये जो फ्रेंड, ये जो पोएम है, अ, ये जो कीट की ऑटोबायोग्राफी है, मीन्स ऑटोबायोग्राफिकल एलिमेंट है। जो नाइट है वो वास्तव में Keats खुद है, और जो वो फेयरी है वो है उनकी beloved Fanny Brawne. Clear friends? Poem deals with a hopeless passion of a knight for a fairy. और ऑटोबायोग्राफिकल एलिमेंट क्या है? Keats, Keats love for Fanny Brawne. Point clear हो फ्रेंड्स? पोएम की ओपनिंग लाइन है, O what can ail thee knight at arms alone and palely loitering. Opening lines, O what can ail thee knight at arms, O what can ail thee knight at arms alone and palely loitering.
अरे नाइट एट आर्म्स, अरे शस्त्रों से सुसज्जित सैनिक, व्हाट कैन एल दी, तुम्हें क्या प्रॉब्लम है, व्हाट्स एल विद यू, क्या प्रॉब्लम है, and why are you loitering here alone and palely, means तुम पीले पड़े हुए दिख रहे हो और अकेले तुम यहाँ क्यों घूम रहे हो। क्लियर फ्रेंड्स, एक और बड़ी फेमस लाइन आती है, I see a lily on thy brow. और ये किसका एग्जाम्पल है फ्रेंड्स, एक मेटाफर का एग्जाम्पल है ये कि I see a lily on thy brow, की जो तुम्हारी ब्रो है, आई ब्रो है, उस पर मुझे क्या दिखाई देती है, एक लिली फ्लावर मुझे दिखाई देता है। क्लियर फ्रेंड्स, तो चलिए नोट कर लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट पोएम है ओड टू इंडोलेंस। और ये जो ओड टू इंडोलेंस है, यहाँ जो वर्ड है फ्रेंड्स इंडोलेंस, इंडोलेंस क्या होता है, इंडोलेंस कहते हैं लिथार्जी को। कभी-कभी हम ऐसे आलस में होते हैं कि बस मन है तो पड़े हैं तो पड़े ही हैं, लेकिन सारी चीज़ें हमें पता होती है। तो जो आलस है वो, वो क्या कहलाती है, वो लिथार्जी है, वो क्या कहलाती है, वो कहलाती है फ्रेंड्स इंडोलेंस। ये जो पोएम लिखी गई friends, composed in the month of spring in 1819, spring में लिखी गई 1819 में। क्लियर, ये एक 10 लाइन स्टेंजाज में लिखी गई है। और फ्रेंड्स ये जो पोएम इन्होंने लिखी, एक इससे पहले एक पोएम आई थी ode to melancholy, ode to melancholy के जस्ट आफ्टर ये पोएम लिखी, और इसके कुछ महीने बाद इन्होंने लिखी थी टू ऑटम। और इसकी जो ओपनिंग लाइन है बड़ी प्यारी लाइन है, one morn before we, one morn before me were three figures seen. One opening line, one morn before me three figures seen, कि एक दिन मुझे क्या दिखाई दिया, मेरे सामने थ्री फिगर्स आई, तीन फिगर्स आई, तीन चित्र आए। और एक्चुअल में जो थ्री फिगर्स हैं ये किसकी बात हो रही है, ये क्वेश्चन बन पड़ता है कि ये थ्री फिगर्स कौन है। तो ये friends love, ambition and poetry. The three figures are love, ambition and poetry. Clear? तो ये थ्री फिगर्स मेरे सामने आई और एक्चुअल में ऑथर कहते हैं कि पहले तो मैं उनको नहीं पहचान सका, जब वो मेरे सामने से गुजरी तो मैं नहीं पहचान सका, लेकिन थर्ड टाइम जब वो तीसरी बार गुजरी, पहली बार गुजरी नहीं पहचाना, दूसरी बार पास हुई नहीं पहचाना, लेकिन जब वो मेरे सामने तीसरी बार गुजरी तब मैंने उनको पहचान लिया। The author could recognise them third time, तीसरी बार उनको पहचाना। Clear friends? While they were passing third time, short कर दिया मैंने यहाँ। पेन हैड नो स्ट्रिंग, कि जो दर्द है, दर्द में अब कोई चुभन नहीं है। And pleasure's wreath no flower, and pleasure's wreath hath no flower. ये इस पोएम की एक लाइन है कि जो पेन है, पेन हैड नो स्टिंग, कि दर्द में अब कोई चुभन नहीं है। मैं ऐसी स्टेज पे हूँ, ऐसा मैं फील कर रहा हूँ कि जो दर्द है वो मुझे कोई पीड़ा नहीं दे रहा है। एंड प्लेजर्स रैथ, और जो आनंद है, जो सुख है, सुख की जो माला है, रैथ कहते हैं फ्रेंड्स गार्लैंड को, जो सुख की माला है, हैड, हैथ नो फ्लावर, कि उसमें कोई फूल नहीं है। कि अब दर्द में भी मुझे कोई चुभन नहीं दिख रही है और जो सुख है मुझे सुख भी नहीं दिख रहा है, यानी सुख में भी, सुख की माला में भी कोई फूल मुझे नहीं दिखाई दे रहा है। और फ्रेंड्स एक इसकी थीम की अगर पोएम की बात करें तो वो थी castle of indolence, castle of indolence से ली गई है। Clear friends? और किसकी पोएम थी? थॉमसन की, थॉमसन्स कासल ऑफ इंडोलेंस।
क्लियर हो गई बात फ्रेंड्स? कासल ऑफ इंडोलेंस से ली गई थॉमसन की पोएम से। तो चलिए फ्रेंड्स नोट भी कर लेते हैं साथ साथ। फ्रेंड्स नेक्स्ट पोएम हम डिस्कस करते हैं ओड टू साइकी। अब देखिए जो पोएम है ओड टू साइकी, इसमें बड़ी फेमस लाइन आती है, their lips touch not but had not bade adieu. Their lips touched not, कि उनके जो लिप्स थे, देयर लिप्स टच नॉट, वो लिप्स आपस में मिले हुए नहीं थे, but had not bade adieu, bade adieu, लेकिन वो अलग भी नहीं थे, कभी अलविदा भी वो नहीं कह चुके थे। क्लियर? तो ये, ये कोट इस पोएम से आ जाती है ये लाइन। और इसके अलावा पोएम की अगर, अ, रिटर्न और कंपोजिशन ईयर की बात करें तो जो पोएम लिखी गई थी फ्रेंड्स, ये लिखी गई थी 1819। इसका जो सोर्स रहा है वो रहा है legend of Psyche, legend of Psyche, ये इसका सोर्स रहा है फ्रेंड्स। और एक्चुअल में ये जो कहानी कही गई थी वो एपुलियस था। एपुलियस, अ, ने जो गोल्डन एज था वहाँ ये जो कहानी कही थी तो वो इसका सोर्स रही है। और एक जो लीजेंड है, लीजेंड में एक्चुअल में जो साइकी है ये फ्रेंड्स एक ग्रीक किंग थे, ग्रीक किंग की छोटी बेटी, अ, ग्रीक किंग की बेटी थी, अ, जिसको प्रेम हो गया था क्यूपिड से। और क्यूपिड कौन है फ्रेंड्स? जो एफ्रोडाइट का बेटा कहा जाता है, माना जाता है। Psyche was the daughter of a king and she falls in love with Cupid, the son of Aphrodite. Clear friends? तो चलिए नोट कर लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट ओड है ओड टू ऑटम। और देखिए जो John Keats थे उनकी जो ओड थी वो बड़ी फेमस रही है और इसलिए हमें स्टडी भी इनको करना थोड़ा थोड़ा ज़रूरी है। ये कंपोज हुई फ्रेंड्स सितंबर 1819 में। और अगर इसकी बात करें तो ये जो ऐसी ओड है जिसको कहा जाता है most perfect ode of John Keats. Clear friends? Most perfect ode of John Keats, John Keats की परफेक्ट ओड। और इसकी जो ओपनिंग लाइन है वो है फ्रेंड्स सीजन ऑफ मिस्ट्स। और मिस्ट किसे कहते हैं फ्रेंड्स? मिस्ट कहते हैं धुंध को, कोहरे को, and mellow fruitfulness. Mist and mellow fruitfulness, ये इसकी ओपनिंग लाइन है कि जो मिस्ट का सीजन था और इसी के साथ साथ जो मेलो फ्रूटफुलनेस, मेलो कहते हैं फ्रेंड्स राइप को, राइप स्वीट या ज्यूसी को मेलो कहा जाता है। तो मेलो फ्रूटफुलनेस की जो पके हुए फलों का मौसम, और कैसा मौसम, सीजन ऑफ मिस्ट, मिस्ट का मौसम, पके हुए फलों का मौसम। और एक लाइन और आगे कही है इसमें कि close bosom friend of maturing sun, close bosom friend of maturing sun, कि close bosom friend, close friend, किसका क्लोज फ्रेंड? मैच्योरिंग सन, यानी जो चढ़ता हुआ सूरज है उसका घनिष्ठ मित्र। क्लियर फ्रेंड्स? तो बहुत ज़्यादा इस ओड में नहीं था। चलिए अब आगे बात, बात कर लेते हैं ओड टू मेलनकली। और मेलनकली की बात करें तो फ्रेंड्स ये भी 1819 में ही आई और एक ऑथर थे बर्टन, बर्टन की जो एनाटॉमी ऑफ मेलनकली है वो इसका सोर्स रही है। Burton's Anatomy of melancholy, ये इसका सोर्स रही है फ्रेंड्स। और एक्चुअल में जब ये पोएम लिखी है मेलनकली, देखिए मेलनकली का मतलब होता है उदासी, तो ऑथर जो थे वो मेलनकली के मूड में थे जब उन्होंने ये पोएम लिखी। और एक बड़ी फेमस लाइन आ जाती है इस पोएम की, शी ड्वेल्स विद ब्यूटी और beauty that must die. She dwells with beauty, beauty that must die, कि वो सुंदरता के साथ रहती है, और कैसी सुंदरता, दैट मस्ट डाई, उस सुंदरता तो को जो क्या है वो नष्ट हो जाना है। और फ्रेंड्स जो एक्चुअल में मेलनकली की जो थीम रही है वो ब्यूमा और मिल्टन से भी मिलती जुलती है। जो ब्यूमा थे treats the theme of Beaumont and Milton. Clear friends? तो लेक्चर भी फ्रेंड्स आई थिंक काफ़ी लेंदी हो गया, तो हमें यहाँ लेक्चर अपना आज ख़त्म कर देना चाहिए। और कुछ और पोएम्स बची हैं John Keats की, इसी के साथ साथ Keats की जो बायोग्राफी है, और बायोग्राफी के साथ साथ और बहुत सारे क्रिटिकल रिमार्क्स या बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रह जाते हैं, उनको हम नेक्स्ट लेक्चर में कवर अप कर लेंगे आई होप। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट लेक्चर में। आपको लेक्चर कैसा लगा अपनी राय मुझे कमेंट करके ज़रूर दें। Now thanks for watching this video.